तो हेलो स्टूडेंट्स, आज हम जो है इंटरमीडिएट की उर्दू exam की जो क्वेश्चन है, हम उनके जो है क्वेश्चन को सोल्व करेंगे। जो आपने जो है 2023 में जो इंटर की अब की जो exam दिए हैं, उनका आप जो है एक से लेकर सौ तक का सभी क्वेश्चन का राइट जो है आंसर को हल करेंगे। तो स्टूडेंट्स देखिए, हमारे पास एक क्वेश्चन है उर्दू का, सीरीज है इसका सी, और ये साइंस स्टूडेंट का क्वेश्चन है। इन क्वेश्चन को आज हम जो है हल करेंगे। आप अपने क्वेश्चन से इसको मिलाएं कि आपके कितने क्वेश्चन जो है सही हैं और कितने आपके गलत हुए हैं। तो स्टूडेंट्स देखिए सारे क्वेश्चन को एक शुरू से अंत तक। ऊपर सवाल लिखा हुआ, दर्ज मारूजी सवालात में से 50 का सही जवाब मुंतखब करें। 50 से ज़्यादा जवाब देने पर शुरू के ही 50 सवालात जांच किए जाएंगे। तो स्टूडेंट्स लिखा हुआ है कि आप जो है 100 में से 50 का ही जवाब दे सकते हैं। अगर आपने जो है इनसे ज़्यादा जवाब दिए तो आपको शुरू से 50 क्वेश्चन ही जो है गिरे जाएंगे, उनके बाद एक भी क्वेश्चन को गिना नहीं जाएगा। तो पहला सवाल है कि शेर का हमसुत लफ्ज़ क्या है। हमसुत के माने होते हैं एक जैसा आवाज़। तो इसका ऑप्शन ए सही है, शेर, शेर सही है। सवाल नंबर दो है कि यहाँ से जाओ में जाओ कौन सा फेल है। तो दो का सही जवाब है बी, फेल अम्र, फेल अम्र। सवाल नंबर तीन है, रहमत आलम में कवायद की कौन सी तरकीब है। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, मुरक्कब तौसीफ़ी, मुरक्कब तौसीफ़ी। सवाल नंबर हमारा फोर है, दर्ज ज़ैल में से इसमें मुशग्गर कौन है। तो चार का सही जवाब है बी, किताबचा, किताबचा। सवाल नंबर पाँच है, या नई गाड़ी है में मौसूफ़ कौन है। तो पाँच का सही जवाब है ऑप्शन सी, गाड़ी। सवाल नंबर छः है, दर्ज में दर्ज ज़ैल में से मुअन्नस कौन है। तो छः का सही जवाब है ऑप्शन सी, तौबा, तौबा। सवाल नंबर अब सात है, किताब पढ़ी गई कौन फेल है। किताब पढ़ी गई कौन फेल है। तो सात का सही जवाब है ऑप्शन बी, फेल मजहूल, फेल मजहूल। सवाल नंबर आठ है, दर्ज ज़ैल में से उर्फ़ की मिसाल कौन है। तो आठ का सही जवाब है ए, जुम्मन, सवाल नंबर नौ है, खार का हमशुत लफ्ज़ क्या है? तो नौ का सही जवाब है ऑप्शन ए, ख्वार। ऑप्शन ए, ख्वार। सवाल नंबर दस है, कलमा की कितनी किस्में हैं? तो दस का सही जवाब है ऑप्शन डी। सवाल नंबर ग्यारह, बागो बहार किस सन में लिखी गई? तो ग्यारह का सही जवाब है ऑप्शन बी, अठारह सौ एक। सवाल नंबर बारह है कि तरक्की पसंद तहरीक का बाज़ाब्ता आगाज़ कब हुआ? तो बारह का सही जवाब है ऑप्शन ए, उन्नीस सौ छत्तीस में। सवाल नंबर तेरह है, उर्दू अदब में मुख्तसर अफसाने की दाग बेल का सेहरा किसके सर है? तो तेरह का सही जवाब है ऑप्शन डी, सज्जाद हैदर यलदरम। सवाल नंबर चौदह है, अफसाना प्रॉमिस में कितने भाइयों का तज़किरा है? चौदह का सही जवाब है ऑप्शन डी, चार। सवाल नंबर पंद्रह, जिलानी बानो की पैदाइश कब हुई? तो पंद्रह का सही जवाब है ऑप्शन बी, उन्नीस सौ छत्तीस। सवाल नंबर सोलह है, सफ़ी जावेद का पहला अफसाना कब शाये हुआ? तो सोलह का सही जवाब है ऑप्शन बी, उन्नीस सौ तिरपन। सवाल नंबर सत्रह है, अब्दुल्ला भैंसा कौन था? तो सत्रह का सही जवाब है ऑप्शन सी, सरपंच का बेटा, सरपंच का बेटा। अब देखिए सवाल नंबर अठारह है, सलाम बिन रज्जाक की पैदाइश कब हुई? अठारह का सही जवाब है ऑप्शन बी, उन्नीस सौ इकतालीस में। सवाल नंबर उन्नीस, मौलाना आज़ाद का तारीखी नाम क्या था? तो उन्नीस का सही जवाब है ऑप्शन बी, फिरोज बख्त, फिरोज बख्त। सवाल नंबर बीस है, गुब्बारे खातिर के मुसन्निफ़ कौन हैं? तो बीस का सही जवाब है ऑप्शन सी, मौलाना आज़ाद। सवाल नंबर इक्कीस है, गालिब का मज़ार कहाँ है? इक्कीस का सही जवाब है ऑप्शन डी, दिल्ली में। गालिब आगरा में पैदा हुए थे, दिल्ली में ही उनका इंतकाल हो गया निज़ामुद्दीन में, और वहीं इनको दफन कर दिया गया। सवाल नंबर बाईस है, मिर्ज़ा नौसा किसे कहा जाता है? तो बाईस का सही जवाब है ऑप्शन डी, गालिब। गालिब को मिर्ज़ा नौसा कहा जाता है। सवाल नंबर तेईस, रंज का खोगर हुआ इंसान तो मिट जाता है रंज, यह मिसरा किसका है? तो तेईस का सही जवाब है ऑप्शन बी, गालिब। सवाल नंबर हमारा है चौबीस, यास यागाना चंगेजी की पैदाइश पटना सिटी के किस मोहल्ला में हुई? तो चौबीस का सही जवाब है ऑप्शन बी, मुगलपुरा में। सवाल नंबर पच्चीस है, पहाड़ काटने वाले से शायर की क्या मुराद है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, फरहाद। सवाल नंबर छब्बीस है इनमें से कौन पैरवी मीर के लिए नहीं जाना जाता है? इनमें से कौन पैरवी मीर के लिए नहीं जाना जाता है? तो 26 का सही जवाब है ऑप्शन सी यगाना चंगेज़ी। सवाल नंबर 27 है, खलीलुर रहमान आजमी का मजमुआ कौन है? तो 27 का सही जवाब है ऑप्शन डी नया अहदनामा। सवाल नंबर 28 है, हम बांसुरी पे मौत के गाते रहे नगमा तेरा, यह किसकी गज़ल का मिसरा है? तो 28 का सही जवाब है ऑप्शन डी खलीलुर रहमान। सवाल नंबर 29 है, जेल में से किस शायर को तारीख गोई में महारत हासिल है? तो 29 का सही जवाब है ऑप्शन बी अता का कबी। सवाल नंबर 30 है, अरबी हुर्फ़ तहज्जी के कुल कितने हुरूफ हैं? तो इसका सही जवाब है 30 का ऑप्शन डी। तो कहीं कहीं जो है इनका जवाब जो है ऑप्शन सी भी है, अट्ठाईस भी है, क्योंकि इनमें जो है पहले हमजा जो हुर्फ़ तहजीम जो होता है उनको नहीं गिना जाता था कदीम दौर में, लेकिन अब जदीद दौर में जो है हमजा को भी गिना जाता है। तो इस लिहाज से कह सकते हैं कि इसे इनकी तादाद उनतीस है। तो इनका अट्ठाईस और उनतीस दोनों हो सकते हैं, कन्फ्यूजन है कि पहले जो है इनको अट्ठाईस ही गिना जाता था, अब इनको उनतीस गिना जाता है। सवाल नंबर हमारा इकतीस है कि मीर अनीस के हम असर कौन है? तो इकतीस का सही जवाब है ऑप्शन सी मीर दुबेर, मीर दु। सवाल नंबर बत्तीस है, मरसिया गोई के लिए कौन सी हैयत इख्तियार की गई है? तो बत्तीस का सही जवाब है ऑप्शन ए मुसद्दस। सवाल नंबर हमारा तैंतीस है कि नौ सरहार क्या है? तो तैंतीस का सही जवाब है ऑप्शन डी मरसिया, मरसिया। सवाल नंबर चौंतीस, जोश आज़ादी के बाद कहाँ चले गए? तो चौंतीस का सही जवाब है सी पाकिस्तान चले गए। सवाल नंबर पैंतीस है, मिजाज का ताल्लुक किस सूबा से था? तो पैंतीस का सही जवाब है ऑप्शन सी उत्तर प्रदेश। सवाल नंबर छत्तीस है, उर्दू अदब की तारीख में बली किसके दरमियान एक पुल की तरह दिखाई देते हैं? तो छत्तीस का सही जवाब है ऑप्शन ए शुमाल और जुनूब के दरमियान। सवाल नंबर सैंतीस, रासिख का मज़ार कहाँ है? सैंतीस का सही जवाब है बी लोधी कटरा पटना सिटी में। सवाल नंबर अड़तीस है, गज़ल किस सिन्फ से सिन्फ से वजूद में आई? तो अड़तीस का सही जवाब है ऑप्शन बी कसीदा से। सवाल नंबर उनचालीस है, उर्दू शायरी के अहद ज़र्री का शायर कौन है? तो उनचालीस का सही जवाब है ऑप्शन बी शौदा।
सवाल नंबर चालीस है, उर्दू में किस ज़ुबान के तवस्सुत से गीत की शमूलियत हुई? तो चालीस का सही जवाब है ऑप्शन ए, हिंदी। सवाल नंबर इकतालीस है, निसाब में शामिल मैं यूनिवर्सिटी में के मुसन्निफ़ कौन है? तो इसका सही जवाब ऑप्शन बी, एहसान दानी। सवाल नंबर बयालीस, सरवर का पूरा नाम क्या है? तो बयालीस का सही जवाब है ऑप्शन बी, रजब अली बेग सरवर। सवाल नंबर तैंतालीस, दास्तान फसाना अजायब कब लिखी गई? तो तैंतालीस का सही जवाब है ऑप्शन सी 1825 में। सवाल नंबर चौवालीस, बेदी कब पैदा हुए? तो चौवालीस का सही जवाब है ऑप्शन बी 1915 में। सवाल नंबर पैंतालीस, जेल में किसकी पैदाइश लाहौर में हुई? तो पैंतालीस का सही जवाब है ऑप्शन बी राजेंद्र सिंह बेदी। सवाल नंबर छियालीस, कामिल इनकलाब का ताल्लुक अदब के किस सिन्फ से है? तो इसका सही जवाब ऑप्शन बी खुतबा से। सवाल नंबर सैंतालीस है, अली सरदार जाफरी की पैदाइश कहाँ हुई? तो सैंतालीस का सही जवाब है ऑप्शन ए बलरामपुर उत्तर प्रदेश में। सवाल नंबर अड़तालीस, अली सरदार जाफरी उर्दू के किस अदबी तहरीक के नुमाइंदा शायर हैं? तो अड़तालीस का सही जवाब है ऑप्शन ए तरक्की पसंद तहरीक। सवाल नंबर उनचास, नज़म गुफ्तगू को शायर ने किसके नाम मानून किया है? तो इसका सही जवाब ऑप्शन सी हिंदो पाक दोस्ती के नाम। सवाल नंबर पचास है, अमीक हनफी का असल नाम क्या था? तो पचास का सही जवाब है ऑप्शन ए अब्दुल अजीज़ हनफी, अब्दुल अजीज़ हनफी। सवाल नंबर हमारा इक्यावन है कि उर्दू का पहला खाका निगार कौन है? तो इसका सही जवाब option A Farhatullah Baig, Farhatullah Baig. Option number सवाल नंबर बावन है, ख्वाजा हसन निजामी ने किस रिसाले की बुनियाद डाली? तो बावन का सही जवाब है ऑप्शन बी नज़ामुल मसाइख। सवाल नंबर तिरपन है, जेल में सैयद सुलेमान नदवी की तसनीफ़ है। तो तिरपन का सही जवाब है ऑप्शन बी नुकूस सुलेमानी। सवाल नंबर चौवन है, इंसाइया की एक अजाफी खूबी क्या है? तो चौवन का सही जवाब है ऑप्शन बी तंजो मज़ा, तंजो मज़ा। सवाल नंबर पचपन, ज़किया आफाक इस्लामिया कॉलेज कहाँ है? तो पचपन का सही जवाब है ऑप्शन डी सीवान में। सवाल नंबर छप्पन है, इस शामिल निसाब इकतबास बागो बहार के किस दरवेश की कहानी से माखूज है? तो इसका सही जवाब ऑप्शन डी चौथे दरवेश से। सवाल नंबर सत्तावन है, मिंटू के पहले अफसाने का क्या नाम था? तो सत्तावन का सही जवाब है ऑप्शन सी तमाशा। सवाल नंबर अट्ठावन है, अम्मू से जनाजा में कांधा देने का वादा किसने किया था? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी बेटों ने।
सवाल नंबर उनसठ है, सफ़ी जावेद का असल नाम क्या था? तो उनसठ का सही जवाब है ऑप्शन बी मोहम्मद सफ़ीउद्दीन। सवाल नंबर साठ, अफसाना इब्राहिम सिक्का का मरकज़ी किरदार कौन है? तो साठ का सही जवाब ऑप्शन बी इब्राहिम सिक्का। क्वेश्चन नंबर इकसठ का इकसठ है, नज़म खेती का मरकज़ी किरदार कौन है? तो इकसठ का सही जवाब है ऑप्शन बी वक्त। सवाल नंबर बासठ है, इनमें से कौन मजमुआ अमीक हनफी का नहीं है? तो बासठ का सही जवाब है ऑप्शन सी कागज़ी पैरहन। सवाल नंबर तिरसठ है, अकबर आबादी किस तरह के शायरी के सबब मशहूर हुए? तो तिरसठ का सही जवाब है ऑप्शन डी ज़रीफ़ाना शायरी। सवाल नंबर चौंसठ है, शायरी शायर को मिस कहाँ मिली? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए कलीसा में। सवाल नंबर पैंसठ है, दौलत इज़्ज़त ईमान किसके कदमों पर शायर निशार करना चाहता है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी महबूबा, यानी जो है शायर जो है कलीसा की मीस पर जो है अपना दौलत इज़्ज़त ईमान कुर्बान कर देना चाहता है। सवाल नंबर छियासठ है, ज़फ़र कमाली की कौन सी नज़म आपके निसाब किताब में शामिल है? छियासठ का सही जवाब है ऑप्शन बी मत शायर। सवाल नंबर सड़सठ है, ज़किया अफाक इस्लामिया कॉलेज में ज़फ़र कमाली किस सूबे में लेक्चरर हैं? लेक्चरर हैं। सड़सठ का सही जवाब है बी फ़ारसी ज़ुबान में। सवाल नंबर अड़सठ है, मत शायर की नज़र में गमख्वार कौन है? तो अड़सठ का सही जवाब है ऑप्शन बी पैरोडी निगार। सवाल नंबर उनहत्तर है, यूजीनियो मोंताले को नोबेल इनाम से कब नवाजा गया? तो उनहत्तर का सही जवाब ऑप्शन बी उन्नीस सौ पचहत्तर। सवाल नंबर सत्तर है, शामिल निसाब नज़म हम नहीं जानते किसकी नज़म है? तो सत्तर का सही जवाब है ऑप्शन सी यूजीनियो मोंताले यूजेनियो मुंताले। सवाल नंबर इकहत्तर है, किस लफ्ज़ का मानी ख़त होता है? तो इकहत्तर का सही जवाब है ऑप्शन ए मकतूब। सवाल नंबर बहत्तर है, मिर्ज़ा फ़रतुल्ला बेग की कौन सी तसनीफ़ शामिल निसाब है? तो बहत्तर का सही जवाब है ऑप्शन सी नज़ीर अहमद। सवाल नंबर तिहत्तर है, जेल में मजमून कौन है? तो तिहत्तर का सही जवाब है ऑप्शन बी मिट्टी का तेल। सवाल नंबर चौहत्तर है, ख्वाजा हसन निज़ामी की कफ़ालत किसने की? तो चौहत्तर का सही जवाब ऑप्शन सी सैयद हसन अली शाह ने।
सवाल नंबर पचहत्तर है, दर्ज जेल में से नोवेल कौन है? तो पचहत्तर का सही जवाब ऑप्शन बी तौबतुल नसू। सवाल नंबर छिहत्तर, तनकीद किस तरह का अदब है? तो छिहत्तर का सही जवाब है ऑप्शन सी शहरी अदब है। सवाल नंबर सतहत्तर है, मदरसा इमदादिया दरभंगा में किस मारूफ अदब ने तालीम हासिल हासिल की? तो सतहत्तर का सही जवाब ऑप्शन सी सैयद सुलेमान नदवी। सवाल नंबर अठहत्तर है, निसाब में शामिल सैयद सुलेमान नदवी के मजमून का उन्वान क्या है? तो अठहत्तर का सही जवाब है ऑप्शन बी बाज पुराने लफ्ज़ों की नई तहकीक। सवाल नंबर है उन्यासी, एक मुमताज़ नाकिद के अलावा वज़ीर आगा की शोहरत किस सिन्फ में थी? तो उन्यासी का सही जवाब है ऑप्शन बी इंशाइया निगार। सवाल नंबर अस्सी है, याकूब और यूसुफ में क्या निस्बत है? तो अस्सी का सही जवाब ऑप्शन सी बाप और बेटे का। सवाल नंबर इक्यासी, इसमें फ़ाइल के लिए मिसाल है। तो इक्यासी का सही जवाब ऑप्शन ई देखने वाला। सवाल नंबर बिरासी है, लफ्ज कितने तरह के होते हैं? तो बिरासी के सही जवाब है ऑप्शन ए दो तरह के होते हैं। सवाल नंबर तिरासी है, जुमला में था किसकी अलामत है? तो तिरासी का सही जवाब है ऑप्शन ए माजी बाईद की। लेकिन यहाँ पर आप स्टूडेंट्स एक चीज़ देखें कि है, इनमें सवाल दिया जुमले में था किसकी अलामत है, लेकिन यहाँ कोई जुमला ही नहीं दिया है, सिर्फ था पूछ लिया है। लेकिन हम अपने अंदाज से अगर जो है इसका कोई जुमला लेते हैं कि मैं पटना जाता था, तो पता इसे चलता है कि मैं बहुत पहले जाता था, अब नहीं जाता हूँ, तो ये माजी वईद की मिसाल है। सवाल नंबर हमारा चौरासी है, पढ़ेगा किस तरह का फेल है? चौरासी का सही जवाब है ऑप्शन सी मुस्तकबिल, मुस्तकबिल। सवाल नंबर हमारा पचासी है, इल्म नहू में किसकी बहस होती है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी जुमले की। सवाल नंबर छियासी है, सकता का मतलब है? तो छियासी का सही जवाब है ऑप्शन ए मुख्तसर ठहराव। सवाल नंबर सतासी है, अफजल ने किताब पढ़ा, इसमें पढ़ा क्या है? तो सतासी का सही जवाब है ऑप्शन ए फेल। सवाल नंबर अठासी है, मैं दिल्ली जाऊंगा यह कौन सा ज़माना है? तो अठासी का सही जवाब है ऑप्शन बी फेल मुस्तकबिल। सवाल नंबर नवासी है, दर्ज जेल में खिताब कौन है? तो नवासी का सही जवाब है ऑप्शन बी खान बहादुर। सवाल नंबर नब्बे है, मुनासिब लफ्ज़ से जुमला मुकम्मल कीजिए, तुम क्या कर रही हो? ऑप्शन बी सही है।
सवाल नंबर इक्यानवे है, हुर्फ नदा की मिसाल है। तो इक्यानवे का सही जवाब है ऑप्शन ए लड़कों। सवाल नंबर बिरानवे है, इसमें आला की मिसाल है। तो बिरानवे का सही जवाब है ऑप्शन ए आरी। सवाल नंबर तिरानवे है, लड़खड़ाहट क्या है? तो तिरानवे का सही जवाब है ऑप्शन सी हासिल मसदर। सवाल नंबर चौरानवे है, कासिफ ने खत लिखा, इसमें कासिफ क्या है? तो चौरानवे का सही जवाब है ऑप्शन बी फ़ाइल। सवाल नंबर पंचानवे है, अहमद आया होगा में आया होगा कौन सा फेल है? तो पंचानवे का सही जवाब है ऑप्शन सी माजी सकिया। सवाल नंबर छियानवे है, तखल्लुस की मिसाल है। तो छियानवे का सही जवाब है ऑप्शन ए गालिब। सवाल नंबर संतानवे है, तारीफ़ की जीद क्या है? तो संतानवे का सही जवाब है ऑप्शन ए तौहीन। सवाल नंबर अंठानवे है, शर्म का मुतरादिफ क्या है? तो अंठानवे का सही जवाब है ऑप्शन ए हया, शर्मो हया। और सवाल नंबर निन्यानवे, कान में तेल डालकर बैठना का क्या मतलब है? निन्यानवे का सही जवाब है ऑप्शन ए बेपरवाह होना, बेपरवाह होना। सवाल नंबर अब है लास्ट है सौ नंबर का कि जिस्म की जमा क्या होगी? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी अजसाम। तो स्टूडेंट्स हमने जो है सौ के सौ क्वेश्चन जो है राइट राइट बनाया है। तो स्टूडेंट्स अपने जो है क्वेश्चन से मिला लें कि आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं। खुदा हाफिज़।